नमस्कार दोस्तों, tense और ट्रांसलेशन अंग्रेजी बोलना कैसे शुरू करें का ये तीसरा वीडियो है। जो व्यक्ति अपने जन्म से ही अंग्रेजी भाषा को सुनता आया है और बोलता आया है, उसके लिए तो अंग्रेजी ही उसकी मातृभाषा हो जाती है और उसे अंग्रेजी में बात करना आसान होता है। लेकिन जो व्यक्ति हिंदी या फिर कोई अन्य भाषा अपने जन्म से सुनता और बोलता आया है, उसके लिए अंग्रेजी एक नई भाषा होती है और उसको सीखने के लिए उसकी मातृभाषा ज़रूरी है। मातृभाषा का उपयोग करके ही वह भाषा दूसरी भाषा सीख सकता है। अतः जो हिंदी जानते हैं वो हिंदी से अंग्रेजी में ट्रांसलेट करके ही अंग्रेजी सीख पाएंगे और बोलने के लिए भी यही तरीका है। जब हम ट्रांसलेशन अपने मन में जल्दी जल्दी करने लगते हैं, वही बोलने का एक तरीका है। ओके, अब चलिए आज कुछ नए वर्ड्स को सीखते हैं और इन्हें सेंटेंसेस में, वाक्यों में प्रयोग करना सीखेंगे। Eat, E A T, eat means होता है खाना। ओके, भोजन करना होता है eat means. Eating, E A T I N G, eating means होता है खा रहा या फिर खा रही, खा रहे, रहा रही रहे जुड़ जाता है उस खा में, यानी काम में। ध्यान रखना यहाँ पर ईट, ईटिंग ये सब कोई काम है, एक्शन है और यहाँ हम एक्शन को पढ़ेंगे और आज जो वाक्य पढ़ेंगे उसमें हम एक्शन को यूज कैसे करते हैं, किसी काम के बारे में कैसे बात करते हैं, ये जानेंगे। इसके पहले जो दो वीडियोस था उसमें हमने काम के बारे में नहीं सीखा, लेकिन आज के इस वीडियो में किसी काम को हम कैसे सेंटेंस में लिखते हैं ये सीखेंगे। ड्रिंक, ड्रिंक भी एक काम है, एक एक्शन है। ड्रिंक मीन्स होता है पीना, D R I N K, okay, पानी पीना, दूध पीना। Okay, drinking, D R I N K I N G, drinking means P रहा, पी रहे, पी रही। Read, R E A D, read means पढ़ना। Reading, R E A D I N G, पढ़ रहा, पढ़ रही, पढ़ रहे। मीन्स रीड में I N G लगा देते हैं तो उसका मतलब रहा, रही, रही जुड़ जाता है। Write, W R I T E, write means लिखना। Writing, W R I T I N G, writing means लिख रहा, लिख रही, लिख रहे। Teach, T E A C H, teach means पढ़ाना या फिर सिखाना होता है।
टीचिंग पढ़ा रहा या फिर सिखा रहा, पढ़ा रहे या फिर सिखा रहे, पढ़ा रही या फिर सिखा रही। साथ ही इस वीडियो में हम विल का यूज़ सीखेंगे। विल का यूज़ कैसे सेंटेंस में करते हैं। जब सेंटेंस के लास्ट में काम के साथ गा, गी, गे जुड़ा रहेगा, वहाँ पर हम विल का यूज़ करेंगे। जैसे पढ़ाएगा, लिखाएगा, खाएगा, पिएगा, आएगी, बैठेगी, जाऊंगा, उस गा के लिए हम विल का यूज़ करते हैं। और इसके पहले हमने बताया है कि वॉज मीन्स होता है था और थी, वर मीन्स होता है थे, और is means है, आर मीन्स है या फिर हो, और एम मीन्स हूँ। इसके पहले वीडियोज़ में मैंने बताया है। हम इनका भी यूज़ आज काम के साथ, एक्शन के साथ, कुछ वर्ब्स होती हैं जिन्हें क्रिया कहते हैं, इनके साथ हम इन्हें यूज़ करना सीखेंगे। अब चलिए इन सेंटेंसेस को, इन वाक्यों को अंग्रेजी में लिखते हैं। मैं किताब पढ़ूंगा, इसको अंग्रेजी में कैसे बनाएंगे? यहाँ एक काम हो रहा है, मैंने बताया काम या फिर क्रिया उसी को कहते हैं। पढ़ना, लिखना, खाना, पीना, आना, जाना, ये सभी काम होते हैं या फिर क्रिया कहते हैं। ओके, और इस काम को जो करता है, इस काम को जो करता है उसे हिंदी में कर्ता कहते हैं या अंग्रेजी में डूअर भी कहा जाता है। डूअर, डूअर करने वाला। ओके, और एक वाक्य में, एक सेंटेंस में करने वाला और काम, दो चीज़ का होना ज़रूरी होता है। एक जो काम करेगा और दूसरा काम। कोई काम होता है और उस काम को करने वाला होता है। ओके, एक सेंटेंस में कम से कम इन दो चीज़ों का होना ज़रूरी है। जैसे मैं पढ़ूंगा, पढ़ना काम है और इसको करने वाला है मैं। मैं पढ़ूंगा, मैं किताब पढ़ूंगा, तो किताब एक अन्य चीज़ हो जाती है, एक्स्ट्रा चीज़ हो जाती है। लेकिन मैं करने वाला है और पढ़ूंगा काम है, इस काम को करने वाला। तो इसको अंग्रेजी में कैसे बनाएंगे? तो सबसे पहले काम को करने वाले को लिखते हैं, यानी मैं की अंग्रेजी लिखूंगा। मैं की अंग्रेजी होती है आई, तो आई, और फिर इसके बाद मैंने कहा था जो सबसे लास्ट में होता है उसकी अंग्रेजी बनेगी। लेकिन अभी मैंने कहा अगर काम में गा गी गे जुड़ा हो तो उस गा गी गे गी की अंग्रेजी विल होती है और उसके बाद उसे लिखते हैं। तो I will, अब उसके बाद जो बचता है उसमें से हम पीछे से अनुवाद करके लिखते हैं। तो अब बचा क्या? किताब और पढ़ूं, यानी पढ़ना। किताब पढ़ना बचा हुआ है। पढ़ूंगा में गा को अलग कर देंगे तो पढ़ना बचेगा। अब बीच में ये दो चीज़ें बची हैं, किताब और पढ़ना। तो अब हम पीछे से अंग्रेजी बनाते हैं। तो कितना हो गया? I will, फिर पढ़ूं यानी पढ़ना की अंग्रेजी, तो पढ़ना की अंग्रेजी होती है रीड, तो I will read, और फिर किताब की अंग्रेजी book, I will read book. एक किताब पढ़ूंगा तो I will read a book, या फिर ज़्यादा किताब होंगी तो I will read books कह सकते हैं। दूसरा सेंटेंस देखते हैं, वह अंग्रेजी पढ़ाएगा। यहाँ भी काम हो रहा है पढ़ाना। पढ़ना अलग है, पढ़ाना अलग है। पढ़ना मीन्स होता है रीड, पढ़ाना मीन्स होता है टीच। और ये कौन काम करेगा? वह, वह काम करने वाला है। तो सबसे पहले वह की अंग्रेजी लिखेंगे। वह पढ़ाएगा मीन्स वह एक लड़का है, इसलिए वह की अंग्रेजी ही होगा। अगर होता वह अंग्रेजी पढ़ाएगी, लड़की हो जाएगी वहाँ पर वो, तो वह की अंग्रेजी शी हो जाएगा। तो यहाँ वह की अंग्रेजी ही होगा। तो सबसे पहले ही लिखेंगे, ही, और फिर लास्ट में ग लगा हुआ है, यानी ग गी गे की अंग्रेजी विल लिखेंगे, he will. अब बचता है अंग्रेजी पढ़ाए, यानी अंग्रेजी पढ़ाना बचेगा। तो जो बीच में बचते हैं उनमें हम पीछे से अंग्रेजी बनाते हैं, यानी पढ़ाना की अंग्रेजी अब लिखेंगे, फिर अंग्रेजी की अंग्रेजी लिखेंगे। तो he will, पढ़ाना की अंग्रेजी टीच, और फिर अंग्रेजी English, he will teach English. इसका अंग्रेजी में इस तरीके से लिखेंगे। तीसरा सेंटेंस, वे आम खा रहे हैं। इसमें भी एक काम हो रहा है, खाना। ओके, इस काम को कौन कर रहा है? वे। वे हैं करने वाले, इस काम को करने वाले। सबसे पहले वे की अंग्रेजी लिखेंगे। दे होता है, वे की अंग्रेजी they, T H E Y, they, और फिर सबसे लास्ट में जो होता है उसकी अंग्रेजी लिखते हैं। सबसे लास्ट में क्या है? हैं। हैं की अंग्रेजी क्या होता है? आर, हमने पहले वीडियो में बताया है। They are, और इसके बाद बीच में जो बचता है उसको पीछे से बनाते हैं। तो क्या बचा है? आम खा रहे। यहाँ पर तीन शब्द नहीं मानेंगे, यहाँ बीच में दो शब्द बचता है, आम और दूसरा है खा रहे, क्योंकि खा रहे एक ही शब्द है और इसकी अंग्रेजी होती है ईटिंग। क्या होता है? ईटिंग। इसलिए खा रहे को अलग-अलग नहीं माना जाएगा। जहाँ भी रहा, रही, रहे होता है उसके पीछे जो होता है वो एक ही शब्द दोनों जुड़कर बनाते हैं।
तो क्या हुआ? They are eating, अब इसके बाद आम की अंग्रेजी mangoes, they are eating mangoes. Okay, mangoes plural हमने लिखा है, बहुत सारे आम, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं तो बहुत सारे आम खाएंगे। तो they are eating mangoes ऐसा बनेगा यहाँ पर। अगला सेंटेंस देखते हैं, तुम पानी पी रहे थे। यहाँ पर काम हो रहा है पानी पीना, यानी पीना काम हो रहा है यहाँ पर। क्या? पीना। और कौन पी रहा था? तुम पी रहे थे, यानी तुम है पानी को पीने वाला। तो सबसे पहले तुम की अंग्रेजी लिखेंगे you, Y O U, you means होता है तुम, यू। और फिर उसके बाद सबसे लास्ट में क्या है? थे। थे की अंग्रेजी होगी, थे की अंग्रेजी होती है were, W E R E, you were. अब इसके बाद क्या होगा? जो बीच में बचता है पानी पी रहे, तो पी रहे एक ही शब्द है तो हम पीछे से अंग्रेजी बनाएंगे। पानी पी रहे, तो पहले पी रहे का बनेगा फिर पानी का बनेगा। तो you were drinking water, पानी मीन्स होता है वाटर, ओके, तो you were drinking water, इस तरीके से तुम पानी पी रहे थे का होगा। अब चलिए इन वाक्यों का अंग्रेजी बनाते हैं। इसके पहले मैंने अभी ऐसे वाक्यों का अंग्रेजी बनाया जो साधारण वाक्य थे, सिंपल सेंटेंसेस थे, ओके, सकारात्मक वाक्य थे, मतलब जिसमें ना तो कोई प्रश्न था ना तो कोई नहीं का प्रयोग था। ओके, पीछे के वाक्यों में नहीं का प्रयोग नहीं किया गया और ना तो कोई प्रश्न था। अब यहाँ पर हम जिस वाक्य में नहीं शब्द का यूज है या फिर जो कोई प्रश्न है उसका अंग्रेजी बनाना सीखेंगे। जैसा पहला सेंटेंस है, मैं किताब नहीं पढ़ूंगा। यहाँ पर नहीं का यूज़ है और जिसमें नहीं का यूज़ होता है उसे नेगेटिव सेंटेंस कहते हैं, नकारात्मक वाक्य कहा जाता है। और जो प्रश्न है उसको प्रश्नवाचक वाक्य कहते हैं या फिर क्वेश्चन कह सकते हैं या इंटरोगेटिव सेंटेंस कहते हैं। ओके, तो आज हम इस वीडियो में हम ऐसे वाक्यों का ट्रांसलेशन सीख रहे हैं जिसमें कोई ना कोई काम हो रहा है। इसके पहले दो वीडियोस में मैंने काम की बात नहीं की थी, लेकिन आज के इस वीडियो में कोई ना कोई काम हो रहा है, एक्शन हो रहा है और उस एक्शन वाले सेंटेंस को हम अंग्रेजी में बना रहे हैं। तो जब किसी सेंटेंस में काम हो, कोई काम हो रहा हो और उसमें नहीं का प्रयोग किया गया है, तो सबसे पहले हम नहीं को छोड़ देते हैं, अपने दिमाग में रखते हैं नहीं को, लेकिन सेंटेंस से हटा देते हैं। मान लीजिए नहीं सेंटेंस में नहीं है और जितना बचता है उसकी अंग्रेजी बनाते हैं।
और फिर बाद में नहीं को सेंटेंस में कहाँ लगाते हैं, जो उसमें विल होगा या फिर is, am, are, was, were या फिर हैज और have. Sentence में ये शब्द मिलते हैं, will, is, am, are, was, were, has, have, उसके बाद नॉट को लगा दिया जाता है, एन ओ टी। ओके, तब चलिए पहले सेंटेंस का ट्रांसलेशन करते हैं। मैं किताब नहीं पढ़ूंगा, इसमें से नहीं को आप हटा दीजिए तो क्या बचता है, मैं किताब पढ़ूंगा। इसका मैंने अभी बता दिया कैसे बनेगा। मैं किताब पढ़ूंगा, सबसे पहले आय की अंग्रेजी आय, फिर पढ़ूंगा, गा की अंग्रेजी विल, फिर किताब पढ़ूंगा, किताब पढ़ना, तो बीच में बचा किताब पढ़ना, तो पढ़ना की अंग्रेजी रीड और फिर किताब यानी book. I will read book, ये सेंटेंस बन गया, मैं किताब पढ़ूंगा। अब नहीं की अंग्रेजी लगा देना है, तो यहाँ पर ढूंढिए विल कहाँ है, विल के तुरंत बाद लगा देते हैं। I will read book में विल के बाद यानी I will not read book, इस तरीके से मैं किताब नहीं पढ़ूंगा का अंग्रेजी होगा I will not read a book. Okay, इसी तरह से आप स्क्रीन पे देख सकते हो रेड रेक्टेंगल के अंदर तुम पानी नहीं पी रहे थे, इस सेंटेंस में भी नहीं का प्रयोग है, इस वाक्य में नहीं का प्रयोग किया गया है, यानी यह भी नेगेटिव सेंटेंस है, नकारात्मक वाक्य है। इसको भी उसी तरीके से ट्रांसलेट करेंगे। इसमें पीना काम हो रहा है, एक्शन है, और तुम ये काम कर रहे हो, you. Okay, तो इस तरीके से सबसे पहले हम इसको ट्रांसलेट करने के लिए नहीं को हटा देंगे। नहीं को हटाने के बाद क्या बचता है, तुम पानी पी रहे थे। अब इसकी अंग्रेजी पहले के जैसे बना लें, यू और फिर थे की अंग्रेजी सबसे लास्ट में जो होता है उसके बाद लिखेंगे you were, थे की अंग्रेजी क्या होती है, वर, you were. अब बीच में क्या बचता है, पानी पी रहे, पानी पी रहे, क्योंकि पी रहे एक ही शब्द माना जाएगा तो यहाँ पर दो शब्द बचे हैं, पानी और दूसरा है पी रहे। तो पहले किसका ट्रांसलेशन होगा, पी रहे का, क्योंकि पीछे से ट्रांसलेट करते हैं जो बीच में बचते हैं। तो you were P रहे की अंग्रेजी होता है ड्रिंकिंग, you were drinking पानी की अंग्रेजी water, you were drinking water. Okay, इतना हो गया, तुम पानी पी रहे थे। अब नहीं की अंग्रेजी जोड़ना है, तो नहीं की अंग्रेजी मैंने बताया कहाँ लगता है, विल Is, am, are, was, were, has, have, ये जहाँ दिखते हैं उनके बाद लगाते हैं। तो you were drinking water, were के बाद लगा देंगे तो you were not drinking water. तो इस तरीके से इसका ट्रांसलेशन हो गया। अब चलिए इस सेंटेंस को लेते हैं, क्या वह अंग्रेजी पढ़ाएगा? रेड रेक्टेंगल के अंदर आप देखें, क्या वह अंग्रेजी पढ़ाएगा। इसमें भी गा का प्रयोग है, काम के साथ पढ़ाना में गा जुड़ा है, यहाँ भी गा का प्रयोग है, यानी विल का यूज होगा सेंटेंस में। लेकिन देखें यह एक प्रश्न है, मैं आपसे पूछ रहा हूँ क्या वह अंग्रेजी पढ़ाएगा। वह समझिए आपका भाई है, मैं आपसे पूछता हूँ क्या वह अंग्रेजी पढ़ाएगा, तो आप जवाब में क्या देंगे, हाँ या फिर नहीं। तो ऐसे प्रश्न को बनाने के लिए मैंने बताया है कि क्या की अंग्रेजी नहीं बनती है। जिस प्रश्न में हम जवाब यस या नो दें उसमें जो क्या होता है उसकी अंग्रेजी नहीं बनती। ओके, तो बचा कितना वहाँ पर, वह अंग्रेजी पढ़ाएगा। जब वो प्रश्न होता है तो इतना बचता है, तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले जो सबसे लास्ट में होता है उसकी अंग्रेजी सबसे पहले लिखते हैं। जब कोई प्रश्न हो इस तरीके से जिसका जवाब यस और नो में दें, तो सबसे लास्ट में है गा, तो गा की अंग्रेजी सबसे पहले होगी, यानी will, W I double L. अब इसके बाद उसका उल्टा होता है। अब जो सबसे शुरू में यानी जो काम करने वाला जो बचा है, क्या को तो छोड़ देंगे, तब शुरू में क्या बचा, वह, यानी जो भी काम करता है उसको लिखते हैं। तो will he, will he. अब क्या बचा बीच में, अंग्रेजी पढ़ाना, यानी अंग्रेजी पढ़ाए में अंग्रेजी पढ़ाना बचा। पढ़ाना की पहले लिखेंगे फिर अंग्रेजी की लिखेंगे। तो will he teach, पढ़ाना मीन्स होता है teach, will he teach English, अंग्रेजी की अंग्रेजी क्या होगी, इंग्लिश। तो will he teach English. अब इस सेंटेंस को लेते हैं, वह क्या पढ़ाएगा, ये भी एक क्वेश्चन है। मैं आपसे कहता हूँ वह क्या पढ़ाएगा, आप जवाब दीजिए जरा, यस, नो, नहीं। यस और नो में जवाब नहीं दिया जा सकता इस क्वेश्चन का। वह क्या पढ़ाएगा आपको बताना पड़ेगा। वह मैथ्स पढ़ाएगा, हिंदी पढ़ाएगा, इंग्लिश पढ़ाएगा, संस्कृत पढ़ाएगा, मीन्स आप कुछ न कुछ बताओगे। ओके, तो यहाँ पर वह दूसरे प्रकार का प्रश्न है, इसे यस और नो में जवाब नहीं दे सकते। तो इस प्रकार के प्रश्न को अंग्रेजी बनाने का नियम थोड़ा दूसरा है। क्या नियम है? थोड़ा सा दूसरा है कि जो क्वेश्चन वर्ड होता है, जैसे क्या, कहाँ, क्यों, कब, कैसे, ये क्वेश्चन वर्ड की अंग्रेजी सेंटेंस में सबसे पहले लिखा जाता है। सेंटेंस में सबसे पहले लिखते हैं और फिर इसके बाद वही रूल लगने लगता है जो कि दूसरे प्रकार वाले प्रश्न का रूल है। क्वेश्चन वर्ड की इंग्लिश सबसे पहले लिखने के बाद जो सबसे लास्ट में होता है, यानी जैसे विल, इसकी अंग्रेजी लिखेंगे और फिर उसके बाद जो काम करता है उसकी अंग्रेजी लिखते हुए उसी तरह से नियम का पालन करते हैं। तो चलिए इसका बनाते हैं। वह क्या पढ़ाएगा? तो सबसे पहले अंग्रेजी किसकी लिखेंगे? क्या की अंग्रेजी। क्या की अंग्रेजी होती है what, W H A T, what. अब फिर जो सबसे लास्ट में है वही नियम लगेगा, पहले प्रकार वाले क्वेश्चन का नियम। Will, what will. अब इसके बाद व्हाट तो बना लिया हमने और विल के भी बना लिया। अब क्या बचता है? वह पढ़ाए, यानी वह की अंग्रेजी होगी जो काम करता है। What will he, और फिर क्या बचा यहाँ पर? पढ़ाना, यानी teach. What will he teach. Okay, अब चलिए इस सेंटेंस को लेते हैं। क्या तुम किताब पढ़ रहे हो? ये भी एक क्वेश्चन है जिसका जवाब हाँ या ना में दे सकते हो। तो इसको अंग्रेजी में कैसे बदलेंगे? सबसे पहले जो लास्ट में होता है उसकी अंग्रेजी लिखते हैं। क्या की तो अंग्रेजी यहाँ नहीं बनेगी, क्योंकि हाँ और ना में जिस प्रश्न का जवाब मिले उसमें जो क्या होता है उसकी अंग्रेजी नहीं बनती। क्या बनती है? सबसे पहले जो सबसे लास्ट में लिखा होता है उसकी अंग्रेजी लिखते हैं। हो की अंग्रेजी, हो मीन्स are, हो की अंग्रेजी क्या होती है? आर, ए आर ई। तो आर. अब इसके बाद जो शुरू में बचा, यानी क्या को हटाने पर शुरू में क्या बचेगा? तुम, यानी काम करने वाला। ओके, तो are you. अब बीच में क्या बचता है? किताब पढ़ रहे। तो यहाँ पर दो शब्द हैं, एक किताब है और दूसरा पढ़ रहे। पढ़ रहे को एक ही शब्द गिना जाएगा, तो यहाँ पर हम पीछे से बनाएंगे, यानी पहले पढ़ रहे का बनाएंगे फिर किताब का। Are you reading book, are you reading book. तो इस तरीके से इसका क्या हुआ? Are you reading a book कह सकते हो, क्योंकि एक किताब पढ़ रहे हो तो a book, are you reading a book. और बहुत सारी किताबें हैं तो are you reading books, yes लगा दो किताब के अंग्रेजी में। ओके, अब आखिरी सेंटेंस, तुम कहाँ जा रहे हो? ये भी एक क्वेश्चन है, इसका जवाब दीजिए। यस नो में नहीं दे सकते, तो क्या बताएंगे? मैं स्कूल जा रहा हूँ, मैं मार्केट जा रहा हूँ, मैं घर जा रहा हूँ, कहीं भी जा रहा हूँ, यानी आप कोई जगह बताओगे, यस नो में नहीं बोलोगे। तो यह दूसरे प्रकार का प्रश्न है और इस प्रश्न को बनाने के लिए सबसे पहले जो प्रश्न शब्द होता है उसकी अंग्रेजी लिखते हैं, यानी कहाँ की अंग्रेजी सबसे पहले लिखेंगे। वेयर, कहाँ की अंग्रेजी क्या होती है? Where, W H E R E. अब उसके बाद वही पुराना रूल लग जाएगा जो पहले प्रकार का प्रश्न का है। सबसे लास्ट में जो होता है उसकी अंग्रेजी लिखते हैं। वेयर, हो की अंग्रेजी होती है आर, वेयर आर. अब इतना शब्द हो गया, कहाँ और हो का हो गया। अब क्या बचा? तुम जा रहे। अब जो काम करता है उसको लिखते हैं। कौन काम कर रहा है? तुम।
वेयर आर यू, तुम की अंग्रेजी होती है you, Y O U. Where are you, अब जा रहे की अंग्रेजी एक ही शब्द है जा रहे, यानी गोइंग, गो में आई एन जी जुड़ेगा। वेयर आर यू गोइंग। और मैं चाहता हूं कि आप पहले और दूसरे वीडियोस को भी देखें और उसमें जो लिखी चीज़ें हैं उनको पढ़ें, याद करें, समझें और प्रैक्टिस करें, और क्रमशः जो आने वाले वीडियोस हैं उनको देखते रहें। तो one day you will be able to speak in English. Okay, it may take time, but you will definitely be able to speak in English. Okay, and if you like the video, please share it. And if you're watching the channel for the first time, please subscribe to the channel so that you get the notifications of the videos I upload. Thanks for watching.